जेके पारस हॉस्पिटल की तरफ से 24 अगस्त को ही प्रेस कॉंफरेंस में डॉक्टर्स ने सभी को मीडिया की जरीए हार्ट रिलेटिट समस्या और इनके इलाज के बारे में बताया प्रेस कॉंफरेंस में लगातार क्यूं बढ़ रहे हैं कार्डियक अरेस्ट के मामले और क्या है कार्डियक अरेस्ट क्या कॉंबो डिवाइसे से कार्डियक अरेस्ट से बचा जा सकता है या उसे ठीक किया जा सकता है कार्डिक अरेस्ट और हार्ट अटेक और हार्ट फेलियर क्या समान है या भिन है किस तरह से हमारी जीवन शेली कार्डिक अरेस्ट के खत्रे को प्रभावित करती है इन सब सवालों के जवाब भी दिये गए डॉक्टर अमित खंडेलवार निर्देशक और विभागाद्यक्स कार्डियलोजी विभाग पारस हॉस्पिटल उदैपुर ने बताया कि कार्डिक अरेक्स एक ऐसी स्थिती है जिसमें मनुष्य का रिदय अचानक काम करने लगता है या काम करना बंद कर देता है और इसके कारण अचानक रिदय का धड़कना बंद हो जाता है कार्डिकरेस्ट किसी भी कारणवश हो सकता है 80% मामलों में या हार्ट अटेक के कारण होता है बाकी 20% मामलों में ये मस्तिक फेफडे और शरीर के अन्य अंगों में खराबी के कारण हो सकता है सफल सरजरी के बाद स्वस्त मरीजों का कहना है कि वे डॉक्टर अमित खंडिलवाल और पारस अस्पिताल उद्यपूर की पूरी टीम को धन्यवाद देते हैं क्योंकि यहीं आकर उन्हें एक दूसरी जिन्दगी जीने का अफसर प्रदान हुआ है वे बहुत ही खुश हैं और पारस अस्पिताल उद्यपूर को बहुत धन्यवाद देते हैं करें फॉलो करें वहां पर भी आपको मिलती है तरह तरह की अपडेट्स हम पूरे राजस्थान से आपके लिए लाते हैं वो खास खबरें जो आपके लिए जरूरी है और वो भी पूरी बेबा की किसार पत्रकारिता के इस मुश्किल दौर में आपकी आवाज जिमेदारों तक पहुचाना ही हमारा लक्ष है और ये आपके सहयोग के बिना संभव नहीं है हमारा सहयोग करें स्वतंत्र पत्रकारिता में अपना योगदान दे और जॉइन बटन पर जाकर सदिसिता ले चाहे सबसे जोटी सहायता के रूप में ही क्यों नहों जनता की वेबाग आवा कर दो